Hello friends, good morning and I welcome you all in my channel haspreparationwithpradeep. और friends, let us start today lecture, that is ये modern indianhistory क्या है, that is ninth, ninth part है फ्रेंड्स। इससे पहले ऑलरेडी एट पार्ट में आपको मैं modern history से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट जो टॉपिक्स हैं जो आपके किसी भी एग्जाम्स में आ सकते हैं उससे रिलेटेड मैंने आपको फ्रेंड्स ऑलरेडी एट लेक्चर्स दे दिए हैं। ये जो मेरा नाइन्थ लेक्चर है फ्रेंड्स, अगर आपने किसी ने मेरा वो जो एट लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप उन सबको देख लें, तो उससे क्या फ्रेंड्स एक आपके अंदर जो एक कंटिन्यूटी आ जाएगी इंडियन modern indianhistory को लेकर, ठीक है फ्रेंड्स। और before I start my lecture friends, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, so that I get motivated to make more of such videos for you. और आज जो हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स, जो आज का जो टॉपिक है that is जो हम पहला हमने पार्ट पढ़ लिया था फ्रेंड्स, जो eraofmilitantnationalism, इसमें पार्ट टू पढ़ेंगे फ्रेंड्स कि इसमें अभी जो जिस तरह कांग्रेस में हमने पढ़ा था फ्रेंड्स कि 1885 से कांग्रेस की स्थापना होती है, तब से लेके फ्रेंड्स एक जो इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट था उसको जो एक डायरेक्शन मिल जाती है। ऑल्दो जो है वहाँ पे friend apart from the Congress there were others, you know other organisations और अदर थॉट्स और अदर थीम्स जो कि जो है इन इसमें नेशनल, नेशनलिस्ट स्ट्रगल में जो है काम कर रही थी, ठीक है। लेकिन जो मेन जो यहाँ पे जो फोकस रहेगा हमारा कांग्रेस का, जो किस तरह कांग्रेस और कांग्रेस के अगल बगल में और जो भी आंदोलन थे और जो भी ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हुए, किस तरह उन्होंने जो है स्वतंत्रता संग्राम में अपनी जो भूमिका निभाई, इसका पूरा हम जो है आ, ये हम जो है हिस्ट्री में modern history में पढ़ेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और इसी से रिलेटेड फ्रेंड्स हमें जो है मैक्सिमम क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, तो प्लीज़ अभी आपका जो भी ये जितने भी अभी मैं लेक्चर पढ़ाऊंगा आपको, प्लीज़ इसमें आपने थोड़ा ध्यान से ध्यान से इसको पढ़ना है और ध्यान से इसके नोट्स बनाने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो before I start friends, this is all about my ये जो मैंने किया हुआ है, जितने मेरे एग्ज़ाम्स क्वालिफाई किए हैं उसी बेस पे जो है मैं आपको वीडियोस बना रहा हूँ, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है फ्रेंड्स एग्ज़ाम क्वालिफाई करने का, उसी के बेस पे फ्रेंड्स मैं जो ये सिलेबस को डिज़ाइन किया हुआ है और सिलेबस को उसी हिसाब से मैं आपको दे रहा हूँ, ताकि आप लोग जो है उसको समझ सकें और आपको पता लगे कि किस तरह जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो please pick up any of the question paper of earlier exams on which exams you are appearing, तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो कंटेंट्स हैं अच्छे हैं कि नहीं हैं। उसके बाद फ्रेंड्स जो पहला चैप्टर मैंने आपको पढ़ा दिया फ्रेंड्स कि जो कांग्रेस का जो फ्रेंड्स जैसे स्थापना हुई 1885 में, उससे लेके 1905 तक जो ज़्यादातर जो प्रभाव रहा उसमें मॉडरेट लीडर्स का रहा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मॉडरेट लीडर्स क्या थे, मॉडरेट लीडर्स के जो मेथड थे that is prayer, petition and protest.
तो ये जो उनके मेथड थे और जो भी कुछ करना है बोल रहे थे कि whatever there in the legislative जो मीन्स हैं उसी के अंदर करना, माना कानूनी दायरे में रह के ही हमें करना है, चाहे आंदोलन करना, प्रोटेस्ट करना, प्रेयर्स करनी, पिटिशंस करनी है। लेकिन फ्रेंड्स उसी के अंदर जब इनको लगा कि जैसे कांग्रेस में जब ये लोग इस तरह प्रेयर, पिटिशन और प्रोटेस्ट के द्वारा जो अपना काम करते थे मॉडरेट लीडर्स, तो उसमें जो कुछ एक धड़ा ऐसा पैदा हो गया कांग्रेस के अंदर ही, जो कि ये देखने लगा कि इनके जो जो जितने भी ये जो मेथड्स हैं ये जो है ब्रिटिश सरकार के ऊपर कोई खास प्रभाव नहीं डाल रहे हैं, और इससे क्या होगा कि उनका जो आंदोलन है वीक हो रहा है, उससे कुछ कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा है, ठीक है। तो उसको लेके फिर जो उनके अंदर जो आपस में द्वंद्व चलता है फ्रेंड, तो उसके अंदर जो है कांग्रेस के अंदर ही दूसरा धड़ा उठ खड़ा होता है, उसको बोलते हैं एक्सट्रीमिस्ट, जिसको बोलते हैं जो कि उग्र उग्र विचारधारा के थे। और उनका काम था कि ये वो चाहते थे कि किस तरह जो है आंदोलन को जो है जो दूसरे मेथड हैं ताकि जो मास जो कॉमन लोग हैं उनको जगाया जाए, और जो दूसरे जो मेथड हैं like you know boycott of foreign goods, ठीक है, और विदेशी जितने भी जो सामान है उसका बहिष्कार करके, और जो है सारे भारत में आंदोलन खड़ा करके लोगों को जगा के, और जो एक आंदोलन जो है वो पैसिव जो इसको बोलते हैं रजिस्टेंस, मतलब जो है जितने आपको यूनिवर्सिटीज़ और जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हो गया, कॉलेज हो गया, ऑफिस हो गया, ठीक है, एंड कोर्ट्स हो गया, और जितने भी टाइटल्स हैं इन सबको जो है इन सब का बहिष्कार करना है। जो भी अंग्रेजों से anything which is related with the British empire has to be shunned away, और जो जो भी जो भी चीज़ ब्रिटिश की हुकूमत से रिलेटेड है उसको जो है उनका बहिष्कार करना है। इसी के बेस पे फ्रेंड्स इन्होंने अपना जो प्रोग्राम्स था वो सेटअप किया। और 1905 में इनको जो है, क्योंकि कांग्रेस में फ्रेंड्स क्या होता है 1905 तक तो ज़्यादातर जो है नरमवादी जो विचारधारा के थे, स्पेशली जो दादा भाई नौरोजी, इनका जो है ज़्यादा उसमें प्रभाव था। लेकिन जैसे ही ये दादा भाई नौरोजी और उसकी जो जब जैसे ही धड़ा बीक पड़ता है नरम दल वाला, तो उसके बाद जो है कांग्रेस में, कांग्रेस के अंदर जो गरम दल विचारधारा का जो है प्रभुत्व जैसे जमता है, प्रेशर ज़्यादा ये डालना शुरू करते हैं, तो फिर ये जो प्रोटेस्ट जो इनका मेथड बताए उसकी बहिष्कार करना, जितना भी एनीथिंग और any symbol related with the British empire has to be और डन अवे विद, तो उसको उसको उसी को उसी विचारधारा को आगे इन्होंने बढ़ाया गरम दल वालों ने। और उसी में अलग अलग फ्रेंड्स जिस तरह ये आपस में फिर जो है इनके अंदर लड़ाई भी हुई, आपस के अंदर इनके अंदर द्वंद्व हुआ, और उससे जो 1907 में फ्रेंड्स क्या हुआ कि ये सूरत स्प्लिट जिसको बोलते हैं, जिसमें जो कांग्रेस जो है दो धड़ों में बंट गई। और 1908 में जब ये आंदोलन चल रहा था फ्रेंड्स, जैसे स्वदेशी आंदोलन 1905 से शुरू हुआ था, स्वदेशी आंदोलन के रिलेटेड जो मेन जितने भी थे इशू इशूज थे जो आपस में इन दोनों दलों के आपस में जो विचारधाराओं का टकराव था, उसी कारण जो 1907 का सूरत स्प्लिट हुआ। और अंग्रेजों ने तीसरा कारण क्या था, जो मुस्लिम लीग थी फ्रेंड्स, मुस्लिम लीग को अपना धीरे धीरे जो मुस्लिम्स थे उनको जो अपनी तरफ जो है करना शुरू कर दिया, और उनको धीरे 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 थोड़ी थोड़ी उनको जो है आ, मतलब छूट देना शुरू कर दी, ठीक है। कुछ उनको वो जो कुछ फ़ायदा दे देते थे कि हम जो मुस्लिम्स को ये देंगे वो देंगे, और और उसका क्या है कि उसका फ़ायदा होगा कि कुछ बेनिफिट्स दे देते थे और उसको जो जितने भी जो इलेक्स जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसमें जो उनका पार्टिसिपेट करने के लिए आ, कुछ पार्टिसिपेशन का जो बढ़ाया जाता बढ़ाया गया मुस्लिम का और सेपरेट जो रिप्रेजेंटेशन दिया दिया गया और बताया गया कि जो 1909 का जो काउंसिल का जो एक्ट है उसमें जो आपको छूट दी जाएगी। और आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि 1909 के जो काउंसिल एक्ट था that was the beginning of the you know the communal politics in India, ठीक है। कम्युनल पॉलिटिक्स वैसे स्टार्ट हो गई थी, लेकिन फॉर्मली जो कांग्रेस जो ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपना शुरू किया खेल जो संप्रदाय संप्रदायवाद का 1909 के जो जो इंडियन काउंसिल एक्ट आया था उसी के थ्रू जो है उसको <clears throat> उन्होंने एक फॉर्मल वे दे दिया था। तो उसी से जो है ये मुस्लिम्स को इस तरह अलग कर दिया और उस तरह जो कांग्रेस को उन्होंने बोल दिया, जो कांग्रेस में जो नरमवादी विचारधारा वाले लोग थे उनको बोल दिया कि हम जो आपको काउंसिल के अंदर जो है ज़्यादा से ज़्यादा नॉमिनेटेड जो मेंबर्स होते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सीट्स देंगे। तो वो भी जो है थोड़ा उसकी तरफ हो गया और ये जो आंदोलन था पूरी तरह जो स्वदेशी आंदोलन था बीक पड़ गया। और जो स्वदेशी आंदोलन के जो उग्र विचारधारा के जो लीडर थे लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और उसके बाद बाल गंगाधर तिलक, बाला गंगाधर तिलक को इन्होंने क्या किया फ्रेंड्स, they have उसको क्या है उनको एक केस में फंसा करके डिपोर्ट कर दिया बर्मा में, मांडले में। और जो दूसरे जितने भी जो जो लीडर्स है जो जो लाला लाजपत राय फौरन चले गए और अरबिंदो और जो बिपिन चंद्र पाल थे इन्होंने जो एक्टिव पॉलिटिक्स से फ्रेंड संन्यास लिया। इस तरह जो आंदोलन जो है बीक पड़ गया। और 1914 के बाद जब जैसे ही मांडले से जो है बर्मा से बाल गंगाधर तिलक जो जी जो है फ्री होके आए तो उसके बाद जो फिर उन्होंने एक आंदोलन को फिर से नई शुरुआत दी। तो ये इसी सब के बारे में फ्रेंड्स आज हम पढ़ेंगे। इसमें क्या है मेन फ्रेंड्स, ये आपको जो मैंने आपको ग्रेवी थी ये बता दी आपको। अब जो है आपको मेन जो इसके कंटेंट्स जो है धीरे थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। उससे क्या है फ्रेंड्स कि आपको जो है पूरा ये जो है फिर ये इस तरह टॉपिक आपका रेडी हो जाएगा। तो please friends before I start मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, always as always I do कि प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर ले। और कुछ अगर इसमें है तो प्लीज़ आप कमेंट्स जरूर डालें अपना, क्योंकि कमेंट्स से फ्रेंड्स कमेंट्स से क्या होता है कि ये वीडियो जो मैक्सिमम लोगों तक रीच करता है और कमेंट से जो मेरे को मोटिवेशन मिलता है कि yes what should I do to make this video more more you know more vital for your examination. So let us start. After 1905, the extremists acquired a dominant influence over the Swadeshi movement in Bengal. ठीक है, बंगाल फ्रेंड्स, ये जो स्वदेशी मूवमेंट था friends, it was limited up to Bengal. ठीक है, क्योंकि बंगाल से बाहर नहीं था। और ये जो 1905 की आपको पता जो पार्टीशन के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, जो लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को पार्टिसिपेट करने के, जो पार्टीशन करने के लिए बोला था, उसके बाद जो है ये कुछ जो है ज़्यादा ही जो है तेज इसने रफ्तार पकड़ ली आंदोलन ने। इसके क्या तीन रीजन क्या थे?
जो मॉडरेट थे वो जो आंदोलन में कुछ जो है गति लाने में जो फेल हो गए थे। उसके बाद जो है जो जो गवर्नमेंट की जो डिविजिव टैक्टिक्स थी, जो अलग करने की मतलब उसको आंदोलन को तोड़ने की जो विचारधारा थी, ठीक है, उसमें जो है नेशनलिस्ट जो है नेशनलिस्ट जो है उन्होंने जो नेशनलिस्ट जो है उसमें उससे भी जो है बहुत ज़्यादा जो दुखी हुए। और उसके बाद जो उन्होंने उसके बाद they got very bitter feeling toward this British government. और उसी के बाद जो है ये जो स्वदेशी आंदोलन था ये और वहाँ से प्रचंड हो गया, ठीक है। और उसके बाद government had turn to suppress turn to the suppressive measure, ठीक है। और गवर्नमेंट्स ने क्या किया फ्रेंड्स, इसके क्या किया कि उन्होंने जितने भी जो सप्रेसिव मेजर्स थी, जैसे जैसे झूठे केस लगाना, ठीक है, जो नए नए एक्ट्स लाना, ठीक है, जैसे देशद्रोह का जो एक्ट लाना और दू, दू, दूसरे प्रेस एक्ट लाना, ठीक है, प्रेस की स्वतंत्रता को ख़त्म करना, ठीक है, लोगों का इधर उधर जाना, बाहर घूमना, ये सब जो है आंदोलन में भाग लेना, इन सब के बारे में जो है उन्होंने जो पाँच लोग जो लॉ लाए थे उसमें अलग अलग लॉज में जो है उन्होंने लोगों की जो स्वतंत्रताएँ तो स्वतंत्रताएँ छीनने का काम किया, उससे जो है लोग वहाँ पे उग्र हो गए बंगाल में। और जो एक्सट्रीमिस्ट प्रोग्राम था फ्रेंड्स, वो क्या बोलता है, extremist give a call for passive resistance. Extremist क्या बोलते थे कि इनका जो है हम जो पैसिव रेजिस्टेंस करेंगे, क्या करेंगे, किस तरह पैसिव रेजिस्टेंस, एक्टिव रेजिस्टेंस मतलब बाहर आके उग्र आंदोलन करेंगे, लेकिन पैसिव मतलब पैसिव मतलब कि जैसे आपने किसी ऑफिस में है तो आप ऑफिस में हैं तो आपके पेन डाउन स्ट्राइक, ठीक है, पेन डाउन स्ट्राइक, या आप जो ऑफिस में या तो होता है मास लीव पे चले जाएँ, या तो क्या होगा कि आपको वहाँ पे जो है आपके ऑफिस का रिजाइन कर दें, ठीक है। और कोई भी जो है जैसे कोर्ट है, कोर्ट कचहरी है, कोर्ट कचहरी में कोई अपना केस नहीं लड़, लड़ने जाएगा, वो जो है अपना जो फैसला है अपने लोगों के बीच में रह के करेगा। और उसके बाद जैसे कोई भी टाइटल्स हैं, टाइटल को सरेंडर कर लो। और उसके बाद जितने भी जो, जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स को बोला गया कि आप जो है जो कॉलेज है या जो यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ आप वहाँ पे नहीं जाइए। इस तरह का जो पैसिव रेजिस्टेंस जो है उन्होंने ये जो उनका जो प्रोग्राम था। और जो नरम नरमवादियों का जो प्रोग्राम था वो था प्रेयर्स, वो लिखते प्रेयर्स लिख पेटिशन लिख देते थे, एक बड़ी सी एप्लीकेशन लिख देते थे, your excellency we are you know facing this problem, this problem, please you are you are advise to और you are requested to please look this look into this matter and please sort out this matter. तो क्या बोलते थे, ठीक है हम करेंगे आपका जो जब मेरे की नींद खुलेगी मतलब तब हम सॉर्ट आउट करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया, सो जो गरम दल वाले थे इन्होंने क्या बोला कि हम प्रेयर पिटीशन प्रोटेस्ट ये नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे कि हम जो है सीधा आपसे अंग्रेजी हुकूमत से लेकर जितने भी जो अंग्रेजी हुकूमत के जितने भी जो कोर्ट हैं, कचहरी हैं, ऑफिस हैं, ठीक है, स्कूल्स हैं, ये सब या ऑफिस हैं या जो भी आपका फॉरेन गुड है, हम इस सब का बहिष्कार करेंगे। मतलब आप जागो तो आपको जागो तो आपको ऐसा लगे कि सब कुछ जो है ख़त्म हो गया है। तो ये जो है उनका गर्म दल वालों का <clears throat> उद्देश्य था, ठीक है। तो <clears throat> उसमें क्या उन्होंने और जो ताकि उनका ये पर्पस था कि जो एडमिनिस्ट्रेशन था उसको जो है जो एडमिनिस्ट्रेशन को एडमिनिस्टर करने की जो कंडीशन थी इसको टोटली जो है उनको पैरालाइज कर लेना है, ठीक है। और और इसमें बोला था उसने जो अरबिंदो थे उन्होंने बताया था फ्रेंड्स कि पॉलिटिकल ग्रीडी, जो पॉलिटिकल ग्रीडी ये तो नहीं है, बट इसका क्या है कि इन्होंने बोला था कि पॉलिटिकल फ्रीडम, ठीक है, ये, ये जो सॉरी यहाँ पे जो ये है friends, that is that it is not greed, it is freedom. Political freedom is the worth life worth of a nation declare Aurobindo. और उन्होंने बोला कि पॉलिटिकल जो फ्रीडम है, पॉलिटिकल जो स्वतंत्रता है, ठीक है, जो राजनीतिक स्वतंत्रता है, वही जो है किसी देश का जो है एक जो है जन्म है, ठीक है। और उसके बाद जो जैसे आपको बताया जो तिलक जी ने बोला था कि freedom is my, my worth, worth, worth right and I shall have, I shall have it, ठीक है, कि मतलब जो स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ठीक, और मैं इसे लेके रहूँगा। और उसी तरह अरविंदो ने क्या बोला कि political freedom is the life worth of a nation. और अरविंदो बोल रहे थे, बोलते थे कि जो है जो पॉलिटिकल जो, जो आपको राजनीतिक स्वतंत्रता है वही जो है किसी देश की वो जो है जन्म है। तो इस तरह उन्होंने जो है एक जो अवेकनिंग जो है स्टार्ट कर दी फ्रेंड्स पूरे, पूरे पूरे बंगाल में, ठीक है। और उसका, उसका नए फॉर्म ऑफ, नए फॉर्म ऑफ स्ट्रगल क्या थी, they put several new forms, उन नए नए जो उसमें स्ट्रगल में नई नई फॉर्म्स डालना शुरू कर दिया। उसमें क्या था, उन्होंने जितने भी जो फॉरेन बाइकआउट था, फॉरेन गुड्स था, उसका जो बाइकआउट करना स्टार्ट कर दिया। कोई भी जो है उनका जो फॉरेन से रिलेटेड जितने भी जो आपको पता है जो फॉरेन रूल की जो स्थापना जो उसका पर्पस था, वो पर्पस ये था कि इंडिया में जो है इंडिया की जो मार्केट था that has to be used as a market of the dumping, dumping market of the जो ब्रिटिश फिनिश्ड गुड्स, जो ब्रिटिश के द्वारा फैक्ट्रीज में जो जितना भी जो गुड्स बनाया जाता था उसको जो है यहाँ पे इसको एक मार्केट तैयार करती थी, यहाँ पे जो इनको बेचना था और यहाँ से जो कच्चा माल था वहाँ यहाँ से लेके वहाँ जो ब्रिटिशर्स की फैक्ट्रीज में बना के जो है इसको वहाँ पे बनाना था, कच्चे माल का, कच्चे माल को यहाँ से लेके जाना था और वहाँ से अच्छा एक बढ़िया माल बना के अच्छा प्रोडक्ट फिनिश प्रोडक्ट बना के जो है यहाँ इंडियन मार्केट में उनको खपत करना था, ताकि जो ब्रिटिश इकोनॉमी जो है इससे बढ़े। और इन सबको चलाने के लिए जितने भी जो रूल रेगुलेशंस थे फ्रेंड्स, उन रूल रेगुलेशन को जो है ये जितने ब्रिटिश लॉज आते थे उसी चीज़ को ध्यान में रख के आते हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स अगर आज आप आज की डेट में आप देखते हो कोई भी कोई भी कानून बनता है तो वो जो देख, देखता है कि सोसाइटी की और देश की जो दशा और दिशा होती है किस दिशा में लेके जाना चाहता है वो, ये जो है इसको। उसी तरह जो ब्रिटिश कानून उस टाइम बनते थे ये बनते थे कि जो ब्रिटिश का, ब्रिटिशर्स के जो वेलफेयर है, ब्रिटिशर्स के जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ब्रिटिशर्स जो इंटरेस्ट है वो जो हार्म ना हो, और उसी को जो हार्म को ना हो उसी को कंट्रोल में करने के लिए क्या है कि ये जो है फ्रेंड्स वहाँ पे ये सब जो कानून जो है कानून बनाए जाते थे, ठीक है। तो इसीलिए जो ये जो गर्म विचारधारा के लोग थे इन्होंने क्या किया कि इसको जो है उन्होंने बोला कि no legislative means, legislative means के अंदर नहीं, हम क्या करेंगे पैसिव रेजिस्टेंस करेंगे। पैसिव रेजिस्टेंस मतलब हम क्या चीज़ों को जो ब्रिटिशर्स की जो जितने भी जो ब्रिटिशर्स फैक्ट्री की जो चीज़ें हैं हम जो उसका जो यूज़ ही नहीं करेंगे, ठीक है। ब्रिटिशर्स कोर्ट कचहरी है हम उसका हम उस पर नहीं जाएंगे, हम जो अपना फैसला आपस में बैठ बैठ के करेंगे। वो यही जो है सब चीज़ें जो है उन्होंने शुरू की। उसके बाद उन्होंने बोला कि हम जो ब्रिटिश जो स्कूल है, ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम है, हम जो उसको नहीं अपनाएंगे, हम जो अपना नेशनलिस्ट कॉलेज खोलेंगे, ठीक है, हम जो अपनी जो है पंचायत खोलेंगे, ठीक है, हम जो अपनी खाप पंचायत ऐसे इस तरह जो मतलब जिस तरह लोकल सिस्टम उन्होंने खोले खोलने की सोची, ठीक है। और उसका जो पब्लिक मीटिंग और प्रोसेसन, ठीक है, आपस में पब्लिक मीटिंग करनी है, प्रोसेसन करना है, ठीक है। कॉप्स ऑफ वॉलंटियर बना दिए, ठीक है। कॉप्स कॉप्स ऑफ मतलब जो जो अपने जो जितने भी थे जो कॉप्स जो वॉलंटियर थे उनको जो एक आपस में समिति उस बना दी गई, ठीक है। और ये क्या करती थी, ठीक है, they popular powerful means of mass mobilisation, और जो लोगों को जो जागृत करती थी घर घर में जाके, गाँव गाँव में जाके लोगों को जो है डोर टू डोर कैंपेन करके ये सब जो है लोगों को जगाते थे कि ये जो है ब्रिटिशर्स ऐसे हैं, ये जो है हमारा जो अगर अगर हम जो है इनका जो बहिष्कार करेंगे तो नेचुरल जो है हमें जो है पॉलिटिकल फ्रीडम मिलेगी, ये जो जो गंदे कानून हमारे ऊपर थोके थोपे गए हैं इन सब से जो हमें मुक्ति मिलेगी, ये सब जो चीज़ें हैं। और ये जैसे बंगाल का जो पार्टीशन मूवमेंट है जो हमारे को अलग कर रहा है, इन सब चीज़ों में जो है इनको ये इनका ये, ये जो है लोगों को जगह जगाते थे। उसमें जो बताते हैं स्वदेश बांधव समिति, जो स्वदेश बांधव समिति थी फ्रेंड, जो अवस्थी अवस्थी अश्विनी कुमार दत्ता की बरिसाल में, ठीक है, उसमें बहुत ये जो बड़ी बड़ी पॉपुलर, बहुत ही पॉपुलर हुई, ठीक है। और उसमें क्या होता है और जो तिरुनल तिरुनेलवेली, जो तमिलनाडु में तिरु तिरुनेलवेली करके जगह है, वहाँ पे बी ओ चिदम्बरम पिल्लई, ठीक है, उन्होंने क्या किया, सुब्रमण्यम शिवा और some lawyers form the Swadeshi Sangam, ठीक है। तो यहाँ से आपको पूछा जा सकता है कि स्वदेशी संगम जो है कब बनाया गया था, ये 1905 के करीब बनाया गया था, और उसमें कौन से बी ओ चिदम्बरम पिल्लई, ठीक है, और उसके बाद सुब्रमण्यम शिवा और और कुछ जो लॉयर्स थे, इन्होंने क्या बनाया, इन्होंने बनाया कि स्वदेशी संगम बनाया, ठीक है। तो संगम बनाया, ये क्या करते थे, उसी तरह स्वदेश बांधव समिति जो है अश्विनी कुमार दत्ता ने, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्वदेश बांधव समिति किसको किसने फॉर्म की थी, तो ये की थी अश्विनी कुमार दत्ता ने। इसी तरह फ्रेंड्स जो these samitis generated political consciousness, ठीक है, political consciousness among the masses through magic lantern, ठीक है। ये क्या करते हैं, कुछ मैजिक लैंटर्न मतलब उसमें क्या होता है, जो लालटेन्स होती थी उस टाइम जो उसके द्वारा जो है ये जो उस लालटेन्स के द्वारा जो है जो उसमें कुछ जो लालटेन का जो जो, जो बत्ती जलती है उसी में जो उन्होंने कुछ मैसेज लिखे होते थे, तो उस जो है लोग जो है लोगों को जो है उसी उसी मैसेज के थ्रू जो है समझ आता था, ठीक है। स्वदेशी सॉन्ग्स, ठीक है, और जो अपने स्वदेशी से रिलेटेड जो गाना गाते हैं आजकल, जैसे आपको पता है कहीं पे भी जैसे जैसे जो आपने देखा होगा कि, कि गाने बजते हैं, हो जाओ तैयार साथियों, हो जाओ तैयार, ठीक है, जो देश के काम आए। उसी तरह फ्रेंड जो उनको जो पैट्रियटिक सॉन्ग थे, ठीक है, स्वदेशी सॉन्ग से, उससे जो है उससे अमार सोन सोनार बंगला, हमारा जो बंगाल जो सोने जैसे, ठीक है, इस आंदोलन इसका भी जो है स्वदेशी आंदोलन में जो है ये जो है काफ़ी लोकप्रिय होता है और बाद में जो है बांग्लादेश का जो है इसको बनाया फ्रेंड जो राष्ट्रीय गीत भी बनाया गया, ठीक है। तो अमार सोनार बंगला रविंद्रनाथ टैगोर ने ये सब शुरुआत की। उसके बाद ठीक है। Desh Samiti generated political consciousness among the masses through magic lantern lecture, Swadeshi songs, providing physical and moral training to their members. Physical and moral training माने सुबह उठ के उनको दौड़ाना कुदाना, ठीक है, ताकि अगर शरीर स्वस्थ रहेगा तो फिर माइंड हेल्दी रहेगा और उसके बाद जो है आप जो देश के बारे में कुछ कर सकते। मॉरल ट्रेनिंग उनको जो है मॉरल ट्रेनिंग जो है उनको दी गई, ठीक है, ताकि उनका जो मनोबल था, ठीक है, जो उनका जो मानसिक बल था, जो मानसिक बल जो ऊपर रेज हो, ठीक है, ये सब ट्रेनिंग जो इनके जो समिति के द्वारा दी जाती थी, ठीक है। And social work during famines and epidemics, और जो अगर कहीं पे कुछ फेमाइंस होता है, एपिडेमिक्स होता था, तो वहाँ पे ये समितियाँ क्या करती थी, वहाँ पे सोशल वर्क करती थी, so that people get raised about this कि यस ये जो लोग जो है हमारे हितकारी हैं, वो जो ब्रिटिशर्स जो है हमारे हितकारी नहीं हैं। और ट्रेनिंग इन स्वदेशी क्राफ्ट, और जितने भी जो स्वदेशी क्राफ्ट होती हैं, Swadeshi art and culture, like you know कि आपको किसी शर्ट बनानी है, शॉल बनानी है, जो आपको चप्पल बनानी है, जूता बनाना है, उससे रिलेटेड जो इन्होंने ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी। एंड आर्बिट्रेशन कोर्ट, और आर्बिट्रेशन अपने जो आपस में जो कोई न्याय झगड़े होते थे उसमें न्याय की प्रक्रिया को आपस में इन्होंने स्वदेशी जो समिति ने देना शुरू कर दिया। ये जो उनके जो मेथड थे। और उसके बाद फ्रेंड्स, और जितने भी जो मेलास होते थे फ्रेंड्स, मेलास होते, फेयर्स होते, फेस्टिवल्स होते थे, उसका जो इन्होंने इमेजिनेटिव यूज़ करना कर दिया। उन्होंने उस, उसको जो मेला, जितने मेला और जो जितने फेस्टिवल्स त्यौहार होते थे उनको जो है किस तरह जो है उनको एक रूप देना ताकि वो जो स्वदेशी आंदोलन से प्रेरित हो सकें। तो उसमें जो महाराष्ट्र में बाल गंगाधर तिलक ने जो उसका जो तिलक गणपति और शिवाजी फेस्टिवल था उनको जो है they become the medium of Swadeshi propaganda, वहाँ पे उन्होंने स्वदेशी प्रोपेगेंडा चलाना शुरू कर दिया। और उसके बाद क्या friend, the idea was to use traditional festival occasion as a means of reaching upon to the masses and spreading political message. For instance Tilak Ganpati and Tilak Ganpati and Shivaji's festival became the medium of Swadeshi propaganda not only in the Western India but also in the Bengal. In Bengal also the traditional folk theatre forms were used for this purpose. और वहाँ पे जो ट्रेडिशनल फॉर्म जो जो थिएटर फोक जो ट्रेडिशनल फोक थिएटर था फ्रेंड्स, जो वहाँ पे जो जैसे आपको देखो जैसे आज उस टाइम क्या होता है, जैसे कठपुतली का खेल होता है, ठीक है, कठपुतली के खेल में जैसे होता है, जैसे कठपुतली के खेल में जो गाँव गाँव में जाके लोग दिखाते हैं, तो उसका जो उन्होंने उसका जो यूज़ था उन्होंने जो है स्वदेशी आंदोलन के लिए कर दिया गया। मतलब जो भी रिलेटेड जो है पब्लिक को जो भी चीज़ इन्फ्लुएंस करती थी उसमें जो उन्होंने स्वदेशी डालना कुछ ना कुछ जो स्वदेशी मूवमेंट से डालना शुरू कर दिया, ठीक है। जैसे आपको एक कहानी बना दी कि जो है आ, कोई मान लो कठपुतली में उन्होंने बता दिया कि जो है ये जो ऐसे फॉरेन में ऐसे कपड़ा ये सब बनाता कि यहाँ से जो कच्चा माल लेके जाते हैं और वहाँ से जो है ये जो फिनिश्ड गुड लेके जाते हैं और अंग्रेज जो इस तरह जो अंग्रेजी सत्ता जो है यहाँ पे कंटिन्यू बढ़ रही है, ये जो इसका मेन कारण है। तो इन्होंने जो है जो कठपुतली का खेल था उसमें डालना है वो शुरू कर दिया, बंगाल की जो फोक थिएटर आर्ट थी उसमें डालने, ठीक है। तो इस तरह इन्होंने जो ये अपना फोक जो है उन्होंने चेंज किया गरम दल वालों ने।
और उसके बाद क्या जो सेल्फ रिलायंस था उसके ऊपर they they give emphasis to the self reliance कि उन्होंने आत्मनिर्भर बनने पे जो है जोर दिया। उन्होंने क्या बोल दिया, उन्होंने क्या बोला कि सेल्फ रिलायंस और आत्मशक्ति was the encourage was encourage. This implies reassertion of national dignity. और इन्होंने बोला कि पहले जब जब ये अंग्रेज लोग यहाँ पे आए थे तो वो बोलते थे कि yes Indian culture was very poor, ये ये जो बहुत जो बारबेरिक है, ठीक है, अनसिविलाइज्ड है, and we have come here to civilize this people and all. लेकिन फ्रेंड्स जब ये जो जब इन्होंने क्या किया, जो गरम दल वाले लोगों ने क्या बोला, इन्होंने बोला कि नहीं, हमारी जो कल्चर थी, हमारा जो हमारी जो संस्कृति थी वो जो फॉरेन की कल्चर से भी बेस्ट है। इसके लिए उन्होंने क्या किया, in practical it include social reform and campaign against caste oppression, ठीक है। सबसे पहले तो उन्होंने देखा कि जो जातिवाद था ये सबसे बड़ा जो बाधा था, तो उसको जो कास्ट ऑपरेशन उसको दूर करने की कोशिश की, ठीक है। अर्ली मैरिज और जो डॉरी सिस्टम है, कंजप्शन ऑफ अल्कोहल, ये सब जो इन्होंने क्या किया, इनको बोला ये जो जहाँ पे कुरीतियाँ थी इसको बंद किया जाए। और उसके बाद programme of Swadeshi and national education, उन्होंने बंगाल नेशनल कॉलेज, ठीक है, जो एजुकेशन सिस्टम था फ्रेंड्स उस पर जो है जो एजुकेशन सिस्टम था ये सब जो उन्होंने चेंज किया चेंज किया। उन्होंने बोला कि ये जो गोरों वाला जो अंग्रेजी सिस्टम है इसको नहीं हम रखेंगे। उन्होंने कहा नेशनल कॉलेज जो बंगाल नेशनल कॉलेज जो है उसकी स्थापना की गई। उसमें क्या प्रिंसिपल जो थे अरबिंदो घोष थे, ठीक है, पहले जो प्रिंसिपल थे अरबिंदो घोष थे। उसके बाद national council for technical education, ठीक है, national council for technical education जो अगस्त 15 1906 में जो है उसको स्थापित किया गया, ठीक है। तो अगस्त 15 याद रखना फ्रेंड्स, 1906 में जो इसको स्थापित किया and was set up to organise system of education, ठीक है। और उसमें क्या है, education was set up to organise system of education literary scientific and technically, ठीक है। तो इसमें लिटरेरी लिटरेचर पढ़ाया जाएगा, साइंटिफिक और जो है टेक्निकल जितने भी सब्जेक्ट है वो सब पढ़ाए जाएंगे। नहीं तो पहले तो जो अंग्रेज तो क्या करते थे, वो क्या करते थे हमारे लिटरेरी जो जैसे आपको पता है कि ह्यूमैनिज्म के आर्ट के सब्जेक्ट ज़्यादा पढ़ाते थे, उसमें क्या है जो कि ज़्यादा आर्ट्स टेक्निकल और जो इससे जो दूसरी साइंटिफिक एजुकेशन थी उससे दूर रखा जाता था। इसमें फ्रेंड्स जो स्वदेशी वालों ने क्या किया, स्वदेशी आंदोलन वालों ने, इन्होंने बोला कि जो apart from the literary scientific और technical education will be given to the masses. और उसके लिए उन्होंने अपने जो कॉलेज और इंस्टीट्यूशन जो नेशनल इंस्टीट्यूशन नेशनलिस्ट इंस्टीट्यूशन वहाँ पे खोलना स्टार्ट किए। Education was to be imparted through the vernacular medium, और जो जितनी भी एजुकेशन थी वो अंग्रेजी मीडियम में नहीं बट वहाँ के जो लोकल जो भाषा थी उसके जो वर्नाकुलर्स जो वर्नाकुलर्स में दी जाती है। मतलब जैसे बंगाल बंगाल में है तो बंगाली, ठीक है, असम असमी, और ठीक है अगर जो नॉर्थ इंडियन तो हिंदी भाषा में, तो नॉट इन इंग्लिश, बल्कि किसी को भी वर्नाकुलर्स में उसकी जो मातृ मातृभाषा में जो है उसकी जो है पढ़ाई जो है दी जाएगी। A Bengal Institute of Technology was set up in the technical education and funds were raised to send the student to Japan and advanced learning, ठीक है। और उसमें जो एक एजुकेशन फंड जो है स्थापित किया गया ताकि जो स्टूडेंट्स जो they can go to the Japan for the higher learning.
तो इस तरह जो फ्रेंड्स ये जो है जो उग्र विचारधारा वाले लोगों ने देखो कितना इन्होंने चेंजेस कर दिया, ठीक है। और स्वदेशी एंड इंडिजिनस एंटरप्राइजेज और अपने जितने भी जो कारखाने थे, फैक्ट्रियाँ थी, उन सब में बोला कि जो है स्वदेशी के ऊपर जो बढ़ावा दिया जाए। अभी देखो फ्रेंड्स, देखो पूरा जो है अंग्रेज जो है कानून बनाते हैं, फिर उस कानून के तहत भी फ्रेंड्स आज की डेट में, वो आज की डेट में आप देखो कि कितनी गवर्नमेंट स्कीम चला रही है, स्वावलंबन से लेके, ठीक है, ठीक है, आपको जो है आपको स्टार्टअप इंडिया से, ठीक है, इस तरह जो स्कीम चला रही है, ठीक है, ये कितनी जो स्कीम्स हैं ये चला रही हैं, लेकिन फिर भी जो है people are not coming out. तो उस उस टाइम में देखिए आप 1905 के दौर में फ्रेंड जो टोटली जो है it was ruled by the British empire और ब्रिटिशर्स के जो भी थे वो हित जो है they don't want the Indian to be set up the factories, they don't want Indian to be set up the any कारखानास, और they don't want the Indian to be set up any industries. But फिर भी जो है फ्रेंड्स देखो स्वदेशी लोगों ने, जो स्वदेशी आंदोलन के जो लीडर्स थे गर्म दर वालों ने, उन्होंने क्या किया फ्रेंड्स, ये जो है एंटरप्राइजेज स्टार्ट करने की कोशिश की, ठीक है। उसमें क्या बोला उन्होंने फ्रेंड्स, द नेशनलिस्ट जो the Swadeshi spirit to also found expression establish Swadeshi textile mill, जो स्वदेशी टेक्सटाइल मिल स्थापित की गई, उसमें सोप और मैचिस जो जैसे साबुन बनाने के और मैचिस की फैक्ट्रियां बनाने का और टैनरीज मतलब जिसमें जो, जो चमड़ा बनाने की फैक्ट्रियां, ठीक है, बैंक, इंश्योरेंस कंपनी और सोप्स वगैरह जो है उसमें खोली गई फ्रेंड्स। You see friends की कितना इन्होंने जो है देखो उसी टाइम से 1905 से ये जो है आंदोलन आंदोलन से जो है स्वदेशी जो है मूवमेंट थे और उसने किस तरह जो है देश में एक जो है अलग सी लहर लगा दी स्वदेशी की। These enterprises were based more on patriotic zeal, ठीक है, वो क्या पैट्रियोटिक जील पे इनका जो सबसे बड़ा एक कारण था कि they were inspired by the patriotic zeal instead of you know business acumen, ठीक है, तो उनको बिजनेस एक्यूमेन था नहीं, तो पैट्रियोटिज्म में से फ्रेंड्स पैट्रियोटिक जील थी, ठीक है, देन बिजनेस एक्यूमेन, ठीक है। B O B O Chidambaram Pillai venture into the national ship building enterprises, ठीक है, जो बी ओ चिदम्बरम पिल्लई पिल्लई थी उन्होंने क्या बोला फ्रेंड्स की जो जैसे आपको पता है फ्रेंड्स आप जो अर्लियर हिस्ट्री में क्या होता we were the best ship maker, जो हमारे जो बाडिया एराज में, ठीक है, और जो बाडियाज के एरा में और उससे पहले जो एराज थी वहाँ पे जो हमारे इंडियन के शिप जो है they use to be the to the travel to the world over, ठीक है, तो उसमें जो हमारी जो जहाज में निपुणता थी जहाज बनाने की कला में, ठीक है, फिर से उसने बी ओ चिदम्बरम पिल्लई पिल्लई ने उन्होंने नेशनल शिप बिल्डिंग जो एंटरप्राइज स्टोर किया, स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी, ठीक है, स्वदेशी Swadeshi steam navigation company was set up at the Tuticorin, however gave a challenge to the British Indian steam navigation company, ठीक है, तो उन्होंने जो स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी को ने जो है जो फॉरेन की जो ब्रिटिशर्स की जो स्टीम नेविगेशन कंपनी थी उसको चैलेंज किया फ्रेंड। तो यू कैन सी फ्रेंड्स तो you know difference between that era and this era, ठीक है। तो अब आज की डेट में फ्रेंड्स देखो आज आज की तो हमारे जितने भी जो गवर्नमेंट्स है कितनी प्रोएक्टिव रहती है कि जो लोग जो ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस करें, ठीक है। और हमारे प्रधानमंत्री जी ने जैसे बोला है not employment seeker but employment giver, ठीक है। तो एम्प्लॉयमेंट गिवर कैसे बनोगे, जब अपना एंटरप्राइज और इंडस्ट्री स्टार्ट करोगे, तो उसके लिए क्या चाहिए, आपके अंदर जो थोड़ा रिस्क लेने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। और गवर्नमेंट इज सपोर्टिंग, तो why not everybody should go out and start their enterprises, ठीक है, कुछ ना कुछ करना चाहिए, ये जो है इसका मेन उद्देश्य था, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स आपको स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। उसके बाद जो है इम्पैक्ट ऑन कल्चरल स्फेयर, ठीक है। तो कल्चरल स्फेयर में जो हमारा जो सांस्कृतिक स्फेयर था उसमें जो सांस्कृतिक रूप में क्या बदलाव हुआ, इसमें जो सबसे बड़ा बदलाव हुआ फ्रेंड्स की जो पेंटिंग स्टाइल थे, ठीक है, जो एजुकेशन सिस्टम था और जो सॉन्ग्स थे, इन सबको जो friends they were not inspired from the Britishers और जो विक्टोरियन स्टाइल, उस टाइम विक्टोरियन स्टाइल का एक जो कल्चर चलता था, विक्टोरियन स्टाइल की पेंटिंग पेंटिंग होती है, विक्टोरियन स्टाइल के सॉन्ग्स लिखे जाते हैं, विक्टोरियन स्टाइल का जो है विक्टोरियन कल्चर जो ज़्यादा प्रेवलेंट था। लेकिन इसमें जो फ्रेंड्स इसमें जो रविंद्रनाथ टैगोर, रजनीकांत सेन, द्विजेंद्रनाथ रे, मुकुंद दास, सैयद अबू अहमद and other, Tagore's Amar Sonar Bangla, जो टैगोर रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था मेरा प्यारा सोना बंगला, ठीक है, अमार अमार Sonar Bangla, written on his was later to be inspired the liberation struggle of Bangladesh and was adopted by it as the national anthem in the Tamil Nadu. Subramaniam Bharati, Tamil Nadu में सुब्रमण्यम भारती ने रोट सुदेशा गीतम, ठीक है, सुदेशा गीतम, मेरे प्यारे देश गीतम, ये जो उन्होंने लिखा तमिलनाडु में सुब्रमण्यम भारती ने। और उसी तरह फ्रेंड इन पेंटिंग, पेंटिंग में अबिंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर के भाई अबिंद्रनाथ टैगोर, पेंटिंग में उन्होंने क्या जो विक्टोरियन स्टाइल होता था, एक जो कलर्स, एक जो प्रॉपर पेंटिंग्स और जो एक फ्रेम्स, वो सब जो एक जो विक्टोरियन स्टाइल, उस सबसे जो है उन सबको जो है उसने सब ब्रेकआउट कर दिया और अपना जो एक जो सिस्टम था इंडियन सिस्टम, इंडिजिनस सिस्टम, इसको डेवलप किया, ठीक है। तो Indian art scenes and took the inspiration from Ajanta, Ajanta और मुगल एंड राजपूत पेंटिंग्स जो होती थी, ठीक है, उससे जो उन्होंने इंस्पिरेशन थी, not from the European but अपनी जो अजंता थी, अजंता की पेंटिंग्स थी, मुगल पेंटिंग्स थी, राजपूत पेंटिंग्स थी, ठीक है, इन्होंने जो है वहाँ से जो है एक जो है इंस्पिरेशन ली। और उसके बाद जो Nandlal Bose who left the major imprint on the Indian art, Nandlal Bose जिन्होंने जो इंडियन जो इंडियन आर्ट में बहुत अच्छा काम किया, was the first recipient of scholarship offered by the Indian Society of Oriental Art founded in 1907, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, who who was given the first first scholarship offered by Indian Society of in Oriental Oriental Art in 1907, तो आपको पता नहीं नंदलाल बोस, ठीक है। और उसके साइंस में क्या हुआ, साइंस में Jagdish Jagdish Chandra Bose, Jagdish Chandra Bose, Prafulla Chandra Roy and other pioneer original research, उन्होंने अपना रिसर्च करना शुरू कर दिया friends, which was praised by the world over, और उसको जो है वर्ल्ड ओवर जो उसको प्रेज किया गया। और उसके बाद फ्रेंड्स जो मास पार्टिसिपेशन क्या हुआ, जो, जो मास पार्टिसिपेशन अभी जो फ्रेंड्स आंदोलन इतना तेज रूप ले चुका था, उसमें क्या है स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया फ्रेंड, वुमेन ने पार्टिसिपेट किया, ठीक है। स्टूडेंट क्या हुआ, जो उन्होंने क्या किया कि the large number of the student came out in large number to propagate and practice Swadeshi and to take lead in the organising. उन्होंने क्या किया, स्टूडेंट जाकर जितने भी जो शॉप्स थे जो फॉरेन गुड बेचती थी वहाँ का उन्होंने घेरा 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 करना शुरू कर दिया, ठीक है। Student participation was visible in Bengal, Maharashtra, specially in Poona and in in many part of south, Guntur, Madras, Salem. Police adopted a repressive attitude toward the students. Schools and colleges whose students participated in the agitation were penalized by Disaffiliating them और stopping of grants and privileges to them, ठीक है। जितने भी स्कूल्स के जो ये स्टूडेंट्स जो पार्टिसिपेट कर रहे थे उनकी जो डिसएफिलिएशन उनको जो है एफिलिएट एफिलिएशन जो उनकी खत्म कर दी, ठीक है। And student who were found guilty of participation were to be disqualified for government job, और जो भी जितने भी स्टूडेंट जो है वो ये आंदोलन में भाग लेते थे उनको जो है जो गवर्नमेंट जॉब से पार्टिसिपेशन करने से जो डिस्क्वालीफाई कर दिया, और for the government scholarship, government scholarship जो है उनसे बंद कर दी गई, और डिसिप्लिनरी एक्शन ले लिया गया, फाइन लगाए गए, एक्सपल्सन कर दिया, ठीक है, अरेस्ट कर दिया गया, बीटिंग दे उनको जो अच्छी तरह उनके बेचारों की धुनाई कर दी गई। और, और इसी, इसी तरह जो गवर्नमेंट है उनका रिप्रेजेंट, और वुमेन्स कहते हैं, women's, women who were traditionally home entered, पहले के वुमेन्स जो friends they used to be inside the home, लेकिन जैसे ये स्वदेशी आंदोलन है officially those of the urban middle class took active part in the processions and picketing, ठीक है। तो वो जो अर्बन जो अर्बन एरियाज की जितनी भी वुमेन्स थी इन्होंने friends they took part in the this, this movement, और वहाँ जितने प्रोसेसेस होते थे, जितने भी जो एक्टिविटीज़ होती थी स्वदेशी आंदोलन की, they started taking part in those, they coming out of their homes and they were to play significant role in the national movement. और आगे जो आगे आने वाले दिनों में उनको क्या नेशनल मूवमेंट में they were the back, they, they prove the backbone of the movement. और उसके बाद क्या है मुस्लिम का फ्रेंड्स, जो मुस्लिम का जो स्टैंड था फ्रेंड्स, मुस्लिम कहते उस अभी क्या है मुस्लिम कहता है दे वर एक तो उसको जो दे उन्होंने जो उसको पार्टिसिपेट नहीं किया, ठीक है, ठीक है, some of the Muslim participated, ठीक है, उसमें जो कुछ मुस्लिम थे barrister Abdul Rasul, Liaquat Hussain Ghaznavi, Maulana Azad who joined one of the revolutionary terrorist group, but most of the upper and middle class Muslim stayed away. जितने भी जो मुस्लिम जो अपर और जो middle class Muslim they stayed away from this movement except the Liaquat Hussain, Abdul Rasul गज, गजनवी, ठीक है, एंड मौलाना मौलाना आज़ाद, ठीक है। इसको जो है इन्होंने only this Muslim and taken taken parts, otherwise जो हायर एंड जो middle class Muslim they stayed away from this. उसका क्या था, Muslim stayed away for most of the upper and middle class Muslim stayed away, और लेड बाय नवाब सलीमुल्ला, जो नवाब सलीमुल्ला थे ढाका के, इन्होंने क्या जो मुस्लिम्स को फ्रेंड्स इस आंदोलन से टोटली अलग रखा। दे सपोर्टेड पार्टीशन, ठीक है, जो नवाब के जो सलीमुल्ला थे ढाका के, इन्होंने क्या किया पार्टीशन को जो सपोर्ट किया 1905 की पार्टीशन को, on the plea that it would give them a Muslim majority East Bengal. वे बोलते थे कि ये जो इनको जो ये जो ईस्ट बंगाल है जिसमें आपको पता है ईस्ट बंगाल और असम रखना था, ये बोल रहे थे कि they here they will get the maximum Muslim majority peoples. To further government interest All India Muslim League was propose. और उस गवर्नमेंट ने क्या किया, इस आंदोलन को तोड़ने के लिए, मुस्लिम्स को इस आंदोलन से दूर रखने के लिए उनको बोल दिया गया कि they will give you some, some, some liberation और some benefits if you stay away from this. और उसके क्या कारण था, लीग वाज प्रॉप्ड अप, ठीक है, और उसके बाद मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई, ठीक है, और उसके बाद दिसंबर 30 1905 में as an anti Congress front, ठीक है, लीग को जो है एक एंटी कांग्रेस फ्रंट के रूप में इन्होंने तैयार कर दिया। And reactionary element like Nawab Salima of Salimullah of Dhaka were encourage. और उसमें जो रिएक्शनरी जो कांग्रेस के अगेंस्ट जो मूवमेंट थे, जो जो कुछ तत्व थे जैसे नवाब सलीमुल्ला ऑफ ढाका, इनको जो है उनको गवर्नमेंट ने उसको प्रॉप अप करने करने शुरू कर दिया against the Congress. Also the nature of the Swadeshi movement with leader evoking Hindu festivals. अभी क्या हुआ फ्रेंड्स, जो जैसे कुछ हिंदू फेस्टिवल्स में आपको पता है जैसे जो तिलक थे इन्होंने क्या किया फ्रेंड्स, जो अफजल जैसे शिवाजी फेस्टिवल में, शिवाजी फेस्टिवल में उन्होंने बोला था कि किस तरह शिवाजी ने जो है अफजल खान को मारा था जो इन्वेडर था, तो इससे जो है इससे थोड़ा सा इनमें जो मुस्लिम्स के बीच में जो है इस दूरी फैल गई, ठीक है, उसमें मुस्लिम ने पार्टिसिपेट नहीं किया। अब उसके बाद क्या लेबर अनरेस्ट एंड फैक्ट्रीज में क्या थी जो लेबर से फ्रेंड्स और ट्रेड यूनियन थी, they were totally against the British, ठीक है। British in the beginning some strikes were organised on the issues of rising prices and racial insult primary in the foreign owned company. और इसके बाद जो है बहुत सी कंपनी ने स्ट्राइक की, ठीक है। In in Rawalpindi the arsenal and railway workers went on strike led by Lala Lajpat Rai Ajit Singh. However by summer 1908 the labour unrest subside under the strict action. और उसके बाद लेबर जो ब्रिटिशर्स ने फ्रेंड्स इनके ऊपर एक्शन लेना शुरू कर दिया, तो उसके बाद जो 1908 तक जो जो लेबर अनरेस्ट और जो ट्रेड यूनियंस का जो मूवमेंट था वो थोड़ा कम हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद जो ऑल इंडिया एस्पेक्ट्स क्या थे इसके, जो ऑल इंडिया एस्पेक्ट्स क्या थे इसके जो आंदोलन के friends, the all India movements in sport sports of Bengal unity and Swadeshi and boycott agitation were organised in many part of the country, ठीक है। दो बंगाल पार्टीशन के जो अगेंस्ट में जो स्वदेशी मूवमेंट था ये जो है फॉरेन गुड का जो बाइकआउट था और जो दूसरी फॉर्म्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन थी they were supported by the all over the country, ठीक है। Tilak who played a leading role in the spread of movement outside Bengal, जो बाल गंगाधर तिलक थे उन्होंने क्या friend, he has played the main role in the spreading the movement outside the Bengal. और <clears throat> सो इन दिस उन्होंने क्या Tilak has ushered in the new chapter in the history of national movement. और इन्होंने क्या किया, जो एक जो नेशनल मूवमेंट था इसके जो आंदोलन में फ्रेंड्स एक नई जो है नई एरा की शुरुआत कर दी थी। He realise that he here was a challenge and opportunity to organise popular mass struggle against the British rule to unite the country in bond of common sympathy, ठीक है, ताकि जो कॉमन सिंपैथी को लेके जो एट that common sympathy मतलब एंटी एंटी ब्रिटिश, ठीक है, एंटी ब्रिटिश जो गवर्नमेंट्स की अगेंस्ट जो जितनी भी ये जो फीलिंग्स हैं इन सबको जो है चैनलाइज करके जो है एक जो है कॉमन प्लेटफॉर्म पे उनको ऑर्गेनाइज करके जो है इस आंदोलन को जो है पूरे भारत में जो आगे बढ़ाया जा सकता है, तिलक जी का ये विचार था। और उसके बाद क्या गवर्नमेंट ने क्या किया, जो 1911 it was decided to annul the partition of Bengal. और उसके बाद जो है 1911 में बोल दिया गया कि जो बंगाल का जो विभाजन है उसको जो है हम जो है रद्द कर देंगे, mainly to curb the menace of revolutionary terrorism. क्योंकि वहाँ पे फ्रेंड्स 1911 के करीब जो फिर जो है वहाँ पे क्रांतिकारी जो जैसे जो रेवोल्यूशनरी टेररिज्म, फिर क्या बोल रहे थे कि हम लेंगे आज़ादी जो है बंदूक की नोक पे लेंगे। अब जो है ये हो गया जितना भी था बहुत हो गया ये आंदोलन आंदोलन, अब जो है हम जो बंदूक की नोक पे जो है आज़ादी लेंगे। इस तरह का एक रेवोल्यूशनरी टेररिज्म की जो शुरुआत हो चुकी थी। तो वहाँ पे इसका जो गढ़ था फ्रेंड्स जो है बंगाल में था, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो इसको कर्ब करने के लिए, उसको बंद करने के लिए जो है 1911 में क्या हुआ फ्रेंड्स कि बंगाल का जो पार्टीशन था वो जो है रद्द कर दिया गया।
That was annulled. और इसके बाद क्या, the annulment come as a rude shock to the Muslim political elite. और ये जो है मुस्लिम के लिए बहुत बड़ा धक्का लगा कि इसको बंगाल का जो पार्टीशन है उसको रद्द कर। They wanted the Bengal to be divided. और it was also decided to shift the capital of Delhi as is swap to Muslim, ठीक है, as swap to the Muslim. और उन्होंने बताया कि जो कलकत्ता से फ्रेंड्स 1911 में ये बोल दिया गया, एक तो क्या बोला कि आपको जो बंगाल का जो पार्टीशन है उसको रद्द कर दिया जाएगा, और दूसरा क्या है जो राजधानी जो है दिल्ली से कलकत्ता ली जाएगी। क्यों कलकत्ता जो था फ्रेंड्स मुस्लिम का सोचे that use to be the power seat of Mughal empire. तो इसके लिए मुस्लिम को उनको जो खुश करने के लिए क्या बोला, मुस्लिम को खुश करने के लिए बोला कि दिल्ली में जो आपके लोगों को मुगल की अथॉरिटी थी उसी तरह जो है एक अथॉरिटी जो हम जो है हमारी राजधानी भी दिल्ली होगी, ठीक है। Delhi as a soft to Muslim as it was associated Muslim glory, ठीक, but the Muslim were not pleased. Bihar and Orissa were taken out of the Bengal and Assam was made a separate province. और बंगाल बिहार और 1911 में फ्रेंड्स आप देखो कि बिहार और उड़ीसा को जो है बंगाल से अलग कर दिया गया और असम को एक अलग सा प्रोविंस बना दिया गया। ये सब जो 1911 में ये सब कार्य हुए जो गवर्नमेंट ने किए to make this Swadeshi movement और जो, जो रिवोल्यूशनरी टेररिज्म को कंट्रोल करने के लिए ये जो उन्होंने स्टेप्स लिए। अभी जो इसकी जो इवेल्युएशन की जाए स्वदेशी मूवमेंट की, ये जो क्वेश्चन आपसे आ सकता है फोर मार्क्स का कि इवेल्युएट द स्वदेशी मूवमेंट, कि स्वदेशी मूवमेंट की क्या इवेल्युएशन है। तो by by nineteen hundred the open phase different from the underground revolutionary phase of the Swadeshi and boycott movement was almost over. This was due to the many reason, ठीक है। तो क्या हुआ फ्रेंड्स की 1908 तक आते आते जो ओपन जो स्वदेशी मूवमेंट का जो एक फेज था वो जो है खत्म हो गया था, because you know government has taken very you know hard and suppressive measures to suppress this movement. उसमें क्या था, there was severe government repression, ठीक है, बहुत ज़्यादा उन्होंने रिप्रेशन किया। उसमें क्या किया, the movement failed to create an effective organisation और party structure, it threw up entire gamut of techniques that later came to be associated with Gandhian politics. एक तो क्या था कि 1908 तक आते आते ये आंदोलन जो है खत्म हो गया। उसके बाद जो आंदोलन का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ये था कि इसने जो जितनी भी जो टेक्निक्स थी, जिस आंदोलन की जितनी भी टेक्निक्स टेक्निक्स थी, जैसे फॉरेन बॉयकॉट का, फॉरेन मटेरियल का बॉयकॉट करना और वहाँ पे पिकेटिंग करनी, ठीक है, जो पैसिव रेजिस्टेंस वाला, ये सब जो टेक्निक्स थी that was used by Gandhi ji, ठीक है। गांधी जी ने आगे जो मास पार्टिसिपेशन को लाने के लिए जो ये सब टेक्निक्स जो है गांधी पॉलिटिक्स में गांधी के द्वारा जो आगे राजनीति शुरू की उसमें जो ये सब टेक्निक्स को अपनाया गया। Non cooperation, passive resistance, filling of British jails, social reforms and constructive work, but fail to give this techniques a discipline focus, ठीक है। लेकिन क्या हुआ था फ्रेंड्स, ये बाद में जो है गांधी जी द्वारा अपनाई गई, लेकिन जो है ये जितनी भी टेक्निक्स थी उनको जो एक फोकस में लाने के लिए जो it was not given a proper focus in this Swadeshi आंदोलन, ठीक है।
The movement was rendered leaderless, ठीक है। क्या हुआ कि सबसे पहले जितने भी जो लीडर को पकड़ लिया गया, जितने भी जो लीडर्स हैं उन सबको जो है अंग्रेजों अंग्रेजों ने अत्याचार कर लिया, उनको नए नए कानून थोप दिए, उनको जो है सबको इधर उधर जो है तहस नहस करके उनको जो है अब जो किसी को कैद कर लिया, किसी को जो है फौरन फौरन भेज दिया, या किसी को जो है उनको जेल में डाल दिया, ताकि जो लीडरलेस कर लिया जाए पूरा आंदोलन। और यही हालत जब 1942 में जो क्विट इंडिया मूवमेंट में हुई थी, उसके बाद क्या हुआ था फ्रेंड, करो या मारो जब नारा दिया गया था, leaderless when the all the leaders were you know jailed, उसके बाद जो लोगों ने जो अपने आप इस आंदोलन की बागडोर संभालना शुरू कर दी। जब जैसे ही सारे देश में फिर आंदोलन की बागडोर शुरू हुई, उसके बाद क्या हुआ फ्रेंड्स, ये जो है आंदोलन जो है 1942 में जो क्विट इंडिया मूवमेंट जो है इतना इंप्रेसिव हुआ कि फिर जो है अंग्रेजों को देश छोड़ के जाना पड़ा। इसी तरह फ्रेंड्स ये है कि the all the leaders were arrested and deported by 1908 तक जो जितने भी लीडर्स थे वो अरेस्ट कर दिए गए, otherwise they were deported to the you know that Mandalay, जो उसको बर्मा भेज दिया जाता था लोगों को जो स्वतंत्रता आंदोलनकारी थे। And with Aurobindo Ghosh and Bipin Chandra Pal retiring from the active politics. Bipin Chandra और जो अरबिंदो घोष थे वो एक्टिव पॉलिटिक्स से रिटायर हो गए थे और उसको जो है जो लाला लाजपत राय थे उनको जो है अंग्रेजों ने जो है एक जो है केस में, झूठे केस में फंसा के जो है उनको मान ली छः साल की सजा दे दी थी, ठीक है। Internal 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 squabble among the leader magnified by the Surat split. और उसके बाद सूरत की जो 1907 में जो स्प्लिट हुई थी, कांग्रेस की जो विचारधारा वाले जो दो विचारधाराएं जो पैदा हुई थी उनमें आपस में लड़ाई में जो सूरत जो स्प्लिट हुई थी कांग्रेस के अंदर, उसमें भी 1908 तक आंदोलन जो है वीक कर दिया था। The movement aroused the people but did not know how to tap the newly released energy और how to find new forms of to give expression to popular resentment. जो पॉपुलर जो रिसेंटमेंट पब्लिक के अंदर है उसको किस तरह जो एक आगे टेक्निक देनी है वो जो है लोगों में नहीं था। The movement largely remained confined to the upper and middle classes and zamindar and failed to reach the masses specially the peasantry. Non cooperation and passive resistance remained mere idea. और नॉन कोऑपरेशन और जो पैसिव रेजिस्टेंस था जो ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता, it remains just an idea, ठीक है। बट इस आइडिया को जो प्रैक्टिकल रूप दिया आगे आके गांधी जी ने दिया friends. It is difficult to sustain a mass based movement at the high pitch for a too long. और जो जितनी हाई पिच पे जो आंदोलन शुरू हुआ था इसको कंटिन्यू जो है गांधी जी क्या करते थे वो फ्रेंड्स, उनको जब लगता था कि आंदोलन जो वीक पड़ रहा है तो जो आंदोलन को स्थगित कर देते थे। लेकिन जो ये हाई पिच पे जब आंदोलन इतना चलता है उसके बाद जो कंटिन्यू सस्टेन रहना जो है it is very difficult to sustain that type of movement. लेकिन जो अभी क्या हुआ था फ्रेंड्स, जो ये जो स्वदेशी आंदोलन वाले सभी जो लीडर्स अंदर थे या कोई जो उसको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाए, ये जो है इसका इवोल्यूशन ऑफ स्वदेशी मूवमेंट। अभी जो टर्निंग पॉइंट्स थे मूवमेंट में फ्रेंड्स, टर्निंग पॉइंट है, despite the gradual decline into inactivity the movements was a turning point in the modern Indian history. It proved to a turning point in the modern Indian history. इसका रीजन ये था क्योंकि इसने जो नए जो है देश को जो है नए जो आंदोलन को जो है दशा और दिशा दी। It prove to be a leap forward for more ways than one, ठीक है। ये जो है आगे के लिए बहुत एक बड़ा जो लीप फॉरवर्ड मतलब बहुत बड़ा स्टेप प्रूव हुआ। जो ये जो बहुत से जो स्टूडेंट जो सेक्शन थे सोसाइटी के, like student, womens, workers and वुमेन, ठीक है, और पीजेंट्स और जो रूरल पॉपुलेशन है, इन सबने जो पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। All the major trends of nationalism movement, ठीक है, जितने भी नेशनल मूवमेंट जितने ट्रेंड्स थे, अलग अलग जो विचारधाराएँ चल रही थी, ठीक है, from conservative moderation to the political extremism, from revolutionary activity to incipient socialism and from जितने भी जो देश में जितनी विचारधाराएँ थी, ठीक है, जिस भी तरह के जैसे आज विचारधारा है उसी तरह राइट लेफ्टिस्ट सेंट्रिस्ट सब जो है इकट्ठे हो गए इसमें, ठीक है। और उन्होंने क्या हुआ, दी सब they all emerge during this Swadeshi movement, ठीक है। Richness of the movement was not confined to the political sphere, ठीक है, और जो ये जो पॉलिटिकल स्फीयर तक की जो इसकी रीच नहीं थी, ठीक है, बट इनका आर्ट लिटरेचर और जो साइंस एंड इंडस्ट्री सबको इसमें जो है पार्टिसिपेट किया गया, ठीक है। People were arouse from slumber, ठीक है, पीपल जो जो लॉन्ग अपनी जो लंबी निंद्रा में सोए हुए थे सबको जो है जगा दिया कि भाई उठो और चलो आंदोलन करो, ताकि जो फॉरेन जो फॉरेन जो फॉरनर यहाँ से भागे और अपने कानून आए, अपने जो नियम आए, ताकि सबको सबको जो है अपना जो प्रोग्रेस और तरक्की का एक जो रास्ता मिले। The Swadeshi campaign undermine the hegemony of colonial idea and institution. और जो जितने भी ये स्वदेशी तकनीक से शुरू हुई, फिर जो लोगों के अंदर ये शुरू हुआ कि ये जो ये जो बोलते हैं कि हमारे भले के लिए, या जो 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 ये जो चला रहे अंग्रेजी अंग्रेज जो हमारे भले के लिए वो बोल रहे हैं कि हम भले के लिए इधर आए हैं, जो कानून है, जो व्यवस्थाएं हैं, ये सब जो है कुछ हमारे लिए नहीं है, हम जो है अपनी जो व्यवस्था बनाएंगे। The future struggle was to draw heavily from the experience gained. और जो फ्यूचर जो स्ट्रगल था उसके लिए जो जितने भी जो ये आंदोलन थे, थे उसने उन्होंने आंदोलन ने जो है दिशा दी, ठीक है। और जो मॉडरेट उस तरह जो मॉडरेट ने भी फ्रेंड्स ये जो है एक्सट्रीमिस्ट को जो है एक जो है जो मॉडरेट्स के जो विचारधारा ने जो है इसको एक्सट्रीमिस्ट को जो है एक, एक जो है एक दिशा दे दी। Extremist raise the patriotism from academic pastime to one of the service of sacrifice for the country. जो एक्सट्रीमिस्ट थे फ्रेंड, इन्होंने क्या कर दिया, जितने बोलते हैं कि ये जो पास टाइम होता था, पास टाइम मतलब जो जैसे कोई आ, आ, कहीं पे भी आप जाओ, आप जो है आप कहीं पे जाए, एक जो बातचीत लग जाती है आपस में, जैसे आज क्रिकेट जो है एक पास टाइम होता है, politics is a pastime, ठीक है। तो that this moment जो ये जो जैसे आपको पता है जो स्वतंत्रता संग्राम में जो पास टाइम जो कुछ बातें करना होता था, पास टाइम था, it become a pass to to the service of sacrifice. उससे भी उसके बाद पास टाइम को क्रॉस करके जो फ्रेंड्स अभी पास टाइम ना रहा के जो है लोगों के अंदर जो इसने जो सेक्रीफाइस की जो जो भावना थी वो वो बना दी। और उसके बाद जो फ्रेंड्स जो सूरत स्प्लिट हुई, जो सूरत स्प्लिट हुई किसके कारण हुई, ये जो है इसको इसके बारे में थोड़ा सा हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो सूरत स्प्लिट तक आते आते फ्रेंड्स इसको जो सबसे बड़ा 1905 से जो मॉडरेट जो जो जो, जो ये जो एक्सट्रीमिस्ट थे कांग्रेस कांग्रेस में, इन्होंने जो अपना इन्फ्लुएंस जो बनाना शुरू कर दिया था। एक्सट्रीमिस्ट कौन थे फ्रेंड्स, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बिपिन चंद्र पाल, और ये सब जो है इन्होंने क्या कर दिया, वो है ये इन्होंने अपना जो है कांग्रेस के अंदर जो है इन्होंने अपना प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दिया कि ये जो पेटिशन प्रेस और जो प्रोटेस्ट वाला काम है ये आप ख़त्म करो, अभी जो हम करेंगे, अभी जो करेंगे पैसिव रेजिस्टेंस, मतलब जो सब लोग जो है सब जो बहिष्कार करेंगे पूरी तरह पूरे देश में आंदोलन लिया जाएगा, ठीक है। तो ये जो एक्सट्रीमिस्ट थे friend, they wanted the take the movement outside the Bengal, ठीक है। लेकिन जो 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 मॉडरेट से they don't wanted to take the movement outside Bengal. वो बोलते थे कि नहीं, हम जो है, हम जो प्रेयर्स करेंगे, हम रिक्वेस्ट करेंगे ब्रिटिश कि भाई यहाँ पे देखो, यहाँ ये प्रॉब्लम हो रही है, प्लीज़ आप समझो, Britishers are very good people, ठीक है, वो इस तरह नर्मवादी विचारधारा वाले बोलते थे। लेकिन जो they are not aware with the real reality of the reality in the ground situation. तो ये जो है इन सबको दोनों विचारधारा में आपस में लड़ाई हुआ है, ठीक है। तो इसी लड़ाई का कारण था फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है जो एनुअल जैसे सेशंस होते थे, ठीक है, तो एनुअल सेशन होते थे, ठीक है, तो उसमें बोला कलकत्ता सेशन जो कांग्रेस का हुआ था 1905 में, जो 1906 में हुआ था, उसमें हुआ था moderate enthusiasm has cooled down bit because उन्होंने क्या 1906 में जो सबसे बड़ा जो था, सबसे बड़ा जो था, जो बोला कि सबसे पहले जो लीडर है 1906 में, वो बोल रहे थे कि लीडर जो है एक्सट्रीमिस्ट बोल रहे थे कि हमारे दल का होना चाहिए। लेकिन जो उसमें क्या जो 1906 में जो इन्होंने जो नरम दल वाले थे, इन्होंने एक चाल चली जो दादा भाई नौरोजी, ठीक है, वो जो बहुत एक रिस्पेक्टफुल मैन थे, उनका नाम जो प्रपोज कर दिया आगे कि जो है ये जो हमारे लीडर होंगे। और उसके बाद जो है जो एक्सट्रीमिस्ट थे बेचारे वो भी कुछ बोल ना पाए, क्योंकि he was very such a big personality, वो सच अ जाइगेंटिक पर्सनैलिटी कि उसका जो है कोई जो है विरोध नहीं कर पाए और उसको जो है दादा भाई नौरोजी को जो है उनको जो है एज ए लीडर जो है एक्सेप्ट करना पड़ा। लेकिन उन्होंने क्या किया, जो कांग्रेस की जो रेजोल्यूशन से फ्रेंड जो कलकत्ता सेशन वाले उसमें क्या किया, ठीक है, जो extremist they wanted the Tilak और Lajpat Rai as a their president, but वो जो तिलक और लाजपत राय किसी को भी जो है प्रेसिडेंट बना नहीं सके, ठीक है। Moderate propose the name of Dada Bhai Naoroji who was widely respected by all the nationalist. Finally Dada Bhai Naoroji was elected as a president and as a concession to the militant the goal of the, लेकिन जो मिलिटेंट जो नेशनलिस्ट थे, एक्सट्रीमिस्ट थे, उनको क्या बोला गया कि चलो भाई आपकी बात को ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं आपका कि कांग्रेस ने क्या किया, Congress the militant the goal of the Indian National Congress was defined as a Swarajya, ठीक है। तो 1906 के कलकत्ता सेशन में ही फ्रेंड्स जो कांग्रेस ने डिसाइड किया था कि जो स्वराज्य जो है हमारा अभी जो गोल होगा और self government like the United Kingdom और the colonies of Australia and Canada. Also the resolution, उसके बाद जो रेजोल्यूशन थे सपोर्टिंग द प्रोग्राम और स्वदेशी boycott and the national education was spread, ठीक है। उसके बाद जो प्रोग्राम स्वदेशी और नेशनल एजुकेशन जो और जो बॉयकट का जो फोरेन बॉयकट का जो रेजोल्यूशन था वो पास कर दिया गया। अब फ्रेंड्स इसमें क्या हुआ फ्रेंड्स, चलो एक्सट्रीमिस्ट ने सोचा कि चलो चलो प्रेसिडेंट नहीं हमारा बना, लेकिन हमारे जो विचार थे उन विचारों को जो कांग्रेस ने उसको सपोर्ट कर दिया। अब जो उसके बाद जो उनको अंदर जो थोड़ी और हिम्मत आ गई और अभी जो ये होना था अभी 1907 में कि भाई अगली बार अगले साल तो हम देख लेंगे, अगले साल जो होगा वो हमारे हिसाब से ही होगा कि स्वराज्य तो आपने स्वराज्य तो आपने डिसाइड कर दिया। अभी जो क्या है जो ये स्वराज्य की जो जिस तरह जो ये जो एक जो अवधारणा थी ये जो है फ्रेंड्स जो इसके स, इसके बारे में जो जो नरमवादी और गर्मवादियों में आपस में जो है थोड़ा जो है इसमें जो उनकी जो इमेजिनेशन थी, ठीक है, ये ये जो है इसके इसके लिए जो है सबसे बड़ा सबसे बड़ी जो ये, ये जो है सबसे बड़ी इसमें एक विचारधारा में जो सबसे बड़ा द्वंद था, सबके द्वारा अपने अपने इंटरप्रिटेशन थी, ठीक है। तो 1907 में जैसे जैसे 1907 का जो है सूरत में कांग्रेस का जो अधिवेशन स्टार्ट हुआ फ्रेंड, उसमें अधिवेशन में क्या हुआ कि जो है सबसे पहले जो extremist wanted in 1907 session to be held in Nagpur, ठीक है। जो एक्सट्रीमिस्ट थे they wanted the session to be held in Nagpur, ठीक है। क्यों? क्योंकि नागपुर उसके पीछे ये था कि कांग्रेस के अंदर व्यवस्था थी कि जिस भी प्रोविंस में जो है वहाँ पे ये जहाँ पे कांग्रेस का अधिवेशन होगा उस प्रोविंस का कोई भी लीडर जो है उसका प्रेसिडेंट नहीं हो सकता। तो इसीलिए जो है उन्होंने जो मॉडरेट्स थे उन्होंने एक चाल चली, उन्होंने बोला कि नागपुर में जो है So extremists wanted the uh, जो Congress session to be held in Nagpur Central Province with Tilak और Rajput as the president along with the reiteration of the Swadeshi boycott and national. उसमें ये बोला गया कि जो है कांग्रेस का जो अधिवेशन है वो जो 1907 का it should be in Nagpur, और उसमें जो है कांग्रेस की तरफ से जो लाला लाजपत राय या तो तिलक जो है इनका यहाँ का जो है प्रेसिडेंट होना चाहिए, और उसके बाद जो स्वदेशी बाइकआउट और नेशनल जो एजुकेशन का जो रेजोल्यूशन है ये जो है सपोर्ट होना चाहिए। लेकिन जो मॉडरेट थे they wanted the session of the Surat in order to exclude Tilak from the presidency, और जो मॉडरेट थे they were no they did not like the Tilak, ठीक है। वो तिलक बाल गंगाधर तिलक जी को चाहते थे उन्होंने, इसलिए they wanted that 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 the session to be जो सूरत में हुए और वहाँ पे जो है ताकि जो है तिलक जो है अपने आप जो है ऑटोमेटिकली जो है इस जो है इससे बाहर हो जाए, ठीक है। Since leader from this host province could not be session president, ठीक है, क्योंकि जो होस्ट जो जैसे होस्ट जो प्रोविंस होता था वो जो है वहाँ से जो है वहाँ का जो लीडर होता था it could not be the session president, ठीक है। और इंस्टेड दे वांटेड, क्योंकि उस टाइम क्या होता था जो तिलक जो होम प्रोविंस था बॉम्बे था, उसमें जो सूरत भी जो है बॉम्बे प्रोविंस का एक हिस्सा था। Instead they wanted Rash Behari Bose as the president and sought to drop resolution on Swadeshi. और वो जो नरमवादी विचारधारा वाले क्या चाहते थे, जो रास बिहारी घोष था वो जो उनका जो है प्रेसिडेंट बने, और जो है उन वो, वो चाहते थे कि स्वदेशी का जो रेजोल्यूशन था और बाइकट का और नेशनल एजुकेशन का जो है ये सब जो है कांग्रेस के रेजोल्यूशन से इसको ड्रॉप किया जाए, ठीक है। Both side adopted rigid position, और दोनों जो है दोनों साइड ने जो अब रिजिड पोजीशन अपना ली, और उसके बाद जो आपस में उन्होंने वहाँ पे लड़ाई होगी, लड़ाई हो गई, कुर्सियाँ फेंकी गई, जूते फेंके गए, और उससे बाद फ्रेंड्स ये क्या हुआ कि जो पूरी तरह जो कांग्रेस जो है टूट गई, ठीक है। Moderates who lost no time on uh, reiterating Congress commitment to the goal of the self, और उसमें क्या हुआ, the split became inevitable and the Congress was now dominated by the moderate who lost no time in reiterating Congress commitment to the goal of the self government within the British Empire. और उसके बाद जो है ये जो आपस में जब लड़ाई हुई तो उसमें फिर से जो मॉडरेट का उसमें आपस में मॉडरेट का उसमें प्रभुत्व हो गया, और मॉडरेट्स ने क्या बोला कि जी हम तो जो भी रखेंगे जो ब्रिटिशर्स का जो एम्पायर के जो रूल रेगुलेशन है उसी के अंदर जो अपने स्वदेशी प्रोग्राम को हम रखेंगे कि कानून के अंदर ही हम रखेंगे। और उसके बाद जो फ्रेंड्स उसके बाद जब जैसे ही कांग्रेस के अंदर टूट स्टार्ट हुई उसके बाद जो अभी जो गवर्नमेंट जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसने फिर अपना काम शुरू कर दिया। क्या काम शुरू कर दिया, he came up with the five उसने क्या किया, फाइव जो है जो लॉज लेके आए, brought new laws into force to check the anti government activities. These legislations include seditious meeting act, कोई भी जो जो अगर गुपचुप में कोई ऐसे मीटिंग करता है तो उसके खिलाफ जो है seditious meeting act 1907, Indian newspaper incitement of offence act 1908, criminal law amendment act 1908 का, ठीक है। उसके बाद जो इंडियन प्रेस एक्ट 1910 का, तिलक, उस सब ये सब जो एक्ट जो है ये लेके आ गए कि भाई अब जो है हम जो है थोड़ा शुरू करते हैं अपनी कार्रवाई, ठीक है। और उसके बाद जो Tilak and the main extremist leader was tried in 1909 for the sedition and for what he had written in 1908। 1908 में केसरी में तिलक ने जो है एक तिलक बाल गंगाधर तिलक ने एक आर्टिकल लिखा था 1909 में, उसको जो फ्रेंड उस 1908 के आर्टिकल के बेस पर उसको जो है तिलक जी को अरेस्ट कर लिया। About a bomb thrown by Bengal revolution, जो मुजफ्फरपुर में जो बंगाल के रिवोल्यूशन जो एक जो बम फेंका था और उसमें जो दो ब्रिटिश जो यूरोपियन वुमेन थी उनका जो है उसमें जो है उनकी मौत हो गई थी। तो उसके रिलेटेड जो है उन्होंने बोला था, तिलक ने बोला था कि Tilak had written this no doubt will inspire many, उन्होंने बोला था कि जो बहुत से लोगों को जो है ये जो ब्रिटिशर्स की जो गवर्नमेंट्स के प्रति जो हेटर्स हैं इनको जो है इन हेट, हेट जो लोग करते हैं उनको जो है अरोज करेगा। लेकिन वो बोलता था कि party it is not possible to cause British rule to disappear. लेकिन वो बोला कि ये जो घटना हुई है बॉम्ब की, ये जो है किसी जो है ये क्या करेगी, ये जो है ये किसी तरह जो है भारतीय लोगों को भारत जो है ब्रिटिश शासन को ख़त्म करने में हेल्प नहीं करेगी। लेकिन क्या करेगी, ये बोले it is not possible to cause British rule to disappear from the country but by such monstrous deed, ऐसी जो मॉन्स्ट्रस डीड के द्वारा जो है भारत से ब्रिटिश राज जो है नहीं हट सकता। But rulers who exercise unrestricted restricted power must always remember that there is a limit, there is also a limit to the patience of humanity. Many newspaper had warned the government that if they resorted to Russian method, then Indian too will be compelled to intimate the Russian method. ठीक है, तो ये जो इन्होंने आर्टिकल लिखा था, ठीक है, और उसने बोला था the another article Tilak wrote that the real means of stopping the bomb consisted in many beginning toward the grant of right of Swarajya to the people. Tilak was judged guilty and sentenced to 6 years transportation and a fine of rupees 1000. He was sent to Mandalay, मतलब बर्मा में उनको भेज दिया गया for 6 year. Aurobindo and BC, BC Paul जो रिटायर्ड फ्रॉम एक्टिव पॉलिटिक्स, और लाला लाजपत राय जी चले गए यूएस में। वो बोल रहे कि मैं जो है थोड़ा पढ़ाई लिखाई करूंगा वहाँ पे लेफ्ट। एंड उसके बाद जो वहाँ पे कोई भी जो पॉपुलर मूवमेंट को लीड करने वाला कोई भी लीडर नहीं था, और वहाँ पे जो है अभी जो नरमवादियों का ही बल बोल बोलबाला था। The moderates were left with no popular base और support, specially as a youth rallied behind the extremist. और उसके बाद जो जितने भी जो उनके पास जो नरमवादी थे उनके जो कोई पॉपुलर सपोर्ट नहीं थी, क्योंकि जितने भी यूथ थे they were all rallied against the जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनके उनके साथ जो है खड़े हो गए थे, ठीक है। After 1900 the nation movement as a whole decline for a time nine उन्नीस सौ चौदह में फिर जैसे तिलक आए उसके बाद जो है आंदोलन शुरू हो गया, ठीक है। और गवर्नमेंट की जो स्ट्रेटजी थी फ्रेंड, गवर्नमेंट क्या करती थी, गवर्नमेंट की जो स्ट्रेटजी थी, गवर्नमेंट स्ट्रेटजी वाज टू, उसमें क्या था, उन्होंने क्या करते थे, गवर्नमेंट क्या करते थे, मेनली जो स्ट्रेटजी उनकी कि पहले तो क्या करते थे कि लोग जैसे उनको लगा पता कि आंदोलन तेज होने लगा था, पहले करते थे वो जो कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी, मतलब क्या, पहले तो सबको अलग कर देना, अलग अलग कर देना, धड़ों को अलग कर देना, आंदोलन के धड़ों को अलग कर देना, और कोई उनको जो है कुछ एक जैसे जैसे झुंझुना दे देना, झुंझुना मतलब कुछ जैसे कैरेट मतलब कुछ उनको जो है कुछ उनको इंसेंटिव दे देना। तो उनको बोल दिया नरमवादियों की जो हम जो है उन्नीस सौ नौ का जो काउंसिल एक्ट है उसको लेके आ रहे हैं, उसमें जो आपको छूट दे देंगे, ठीक है। उसी तरह जो मुस्लिम थे उनको बोल दिया कि आप जो आ, आ, उनको जो ज़्यादा से ज़्यादा इंसेंटिव्स देंगे, ठीक है, ज़्यादा अधिकार देंगे, ठीक है, उनको जो अल, अलग कुछ जो है, इधर देखो दिल्ली राजधानी बना दी, इस तरह जो इन्होंने ये अलग अलग उनको दिया। मॉडरेट उनको मॉडरेट को क्या बोल दिया, जैसे कंसेशन दे दी उनको दिया, उनको बोल दिया कि उनको क्या, उनको जो आगे जो हम जो कुछ रिफॉर्म्स लेके आएंगे, ठीक है, और उनको बोला कि अगर आप जो एक्सट्रीमिस्ट से दूरी बना के रखते हो तो हम जो कुछ और रिफॉर्म्स लाएंगे। This was aimed at isolating the extremist, ताकि जो है जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो टोटली जो है आइसोलेट हो जाए इस आंदोलन से। With the moderate on the side the government could suppress the extremist with its full might and the moderates could then be ignored. Unfortunately neither the moderates nor the extremist understood the purpose. और जो सबसे बड़ा जो इसमें जो कारण रहा, जो, जो मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट थे, जो पीछे जो अंग्रेजों की जो चाल थी उसको समझ नहीं पाए और उसमें आपस में इनकी जो है लड़ाई हो गई, ठीक है। और मोरले मिंटो जो उसके बाद जो मोरले मिंटो रिफॉर्म आया उन्नीस सौ नौ में, उसमें क्या हुआ फ्रेंड्स, जो लॉर्ड मिंटो था that was the secretary of state for India and John Morley जो है वो क्या उसका वाइसराय था, ठीक है। बट उसने क्या किया था फ्रेंड, उसने क्या उसी उन्नीस सौ नौ में जो है council act, Indian council act है उन्नीस सौ नौ में, उसको जो है उन्होंने लाया, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ, the four first and separate electorate for Muslim for the election to the central council was establish, ठीक है। तो ये देखो जो जितने सेंट्रल काउंसिल होती थी फ्रेंड, उसमें जो सेपरेट इलेक्टोरेट्स जो मुस्लिम्स को दे दिया गया, ठीक है, वो जो सबसे बड़ा जो संप्रदायवाद का कारण था। और the number of elected members in the imperial legislative council and the provincial legislative council were increase. तो जितने भी जो फ्रेंड्स जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में और जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में इलेक्टेड मेंबर्स थे उनका जो है उनको जो है बढ़ा दिया गया, ठीक है। In the provincial council non officiating majority were introduce. उसमें क्या जो जितनी प्रोविंशियल काउंसिल थी उसमें जो नॉन ऑफिशियल जो मतलब नॉन ऑफिशियल मतलब जो गवर्नमेंट जिसको नॉमिनेट नहीं करती थी बल्कि जो इलेक्टेड मेंबर्स थे उनकी जो मेजोरिटी थी उनको बढ़ा बढ़ा दिया गया। But since some of the these non officials were nominated and not elected, लेकिन उनमें जो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे फ्रेंड्स उसमें जो है कुछ जो है गवर्नमेंट्स के द्वारा ही नॉमिनेट हुआ करते थे and overall non elected majority remain, ठीक है। तो नॉन इलेक्टेड जो मेजोरिटी थी वो रही, बट नॉन जो नॉमिनेटेड मेजोरिटी नहीं थी, मतलब गवर्नमेंट जो करती थी नॉमिनेट करती थी, इलेक्टेड के इलेक्शन के थ्रू नॉमिनेट कर देती थी कि ये जो कैंडिडेट जो है हमारा होगा, ठीक है। जो ऑफिशियल जो मेजोरिटी थी मतलब जो ऑफिशियल जो थे वो जो है ऑफिशियल मेजोरिटी जैसे मतलब गवर्नमेंट ये करती कि ऑफिशियली इतने हो गए, ये नहीं था।
इसमें जो था फ्रेंड्स, जैसे जो वो non official majority was introduce, ठीक है, ताकि जो नॉन ऑफिशियल मेजोरिटी थी, लाइक अगर कोई लोग होते थे जैसे जितने भी जो नॉन ऑफिशियल मेंबर थे उनको जो है ज़्यादा बढ़ावा देना, जैसे थ्रू इलेक्शन जो है और कुछ जो है नॉमिनेशन, नॉमिनेशन मतलब जो जैसे लोअर लेवल से नॉमिनेट कर देते थे, ठीक है। अकॉर्डिंग टू सुमित सरकार the Indian Imperial Legislative Council of the sixty, जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में सिक्सटी नाइन मेंबर्स होते थे, thirty seven were to be official and thirty two were the non official, ठीक है। तो सिक्सटी नाइन मेंबर जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल थी उसमें थर्टी सेवन जो है non official nominated sorry official होते थे and thirty two non official होते थे and five were to be nominated of the twenty seven elected non official. और उसमें क्या करते थे, जो बत्तीस जो नॉन ऑफिशियल मेंबर थे उसमें फाइव जो है उसको नॉमिनेटेड किया जाता किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा। Of the twenty seven elected non official, जो नॉन ऑफिशियल जो ट्वेंटी सेवन इलेक्टेड होते थे, eight seat were reserve for the Muslim under separate electorate, उसमें एट सीट जो है मुस्लिम के लिए रिजर्व थी एंड जो उसमें जो मुस्लिम जो है मुस्लिम के लिए वोट देता, while the four seat were reserve for British capitalist, जो ब्रिटिश जो कैपिटलिस्ट होते थे उनके लिए फोर सीट ये कर दी कर दी थी फ्रेंड्स, रिजर्व कर दी, और two for the landlords and thirteen seat came under general electorate, जो उसमें जो ओनली थर्टीन सीट जो जनरल इलेक्टोरेट्स के लिए आती थी। The elected members were to be indirectly elected, जो इलेक्टेड जो मेंबर्स थे वो जो थे फ्रेंड्स वो ऐसे डायरेक्ट वोट के द्वारा इलेक्ट नहीं होते थे। देखिए the local bodies were to elect an electoral college, जो लोकल बॉडीज जो लोकल पंचायत होती थी उनको क्या है एक इलेक्टोरल कॉलेज जो है उनको उन्हीं में से आपस में जो है कुछ लोग जो है जो इलेक्ट करते थे उस लोगों को, which in turn would elect members of provincial legislator who then in would elect the members of the central legislature. और उसी जो सिस्टम था फ्रेंड्स वो डायरेक्ट वोट वाला नहीं था, जो लोकल पंचायत थी वहीं जो है एक उन आपस में इलेक्ट्रल कॉलेज फॉर्म करती थी, लोकल बॉडीज जो है वो बनाती। जैसे मान लो पच्चीस, पच्चीस मेंबर है तो पच्चीस मेंबर में से पाँच मेंबर जो है वो इलेक्ट्रल कॉलेज में है, वो पाँच मेंबर जो है उसमें से एक चुनेंगे कि ये जो है ये जो है हमारा नॉमिनी होगा। तो उसमें जो जैसे मान लो उसमें बहुमत हो गया, जैसे तीन मेंबर्स ने बोल दिया कि ये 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 जो भी है ये हमारा ये जो है ये जो है प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली में जाएगा, तो वही जो है फिर उस तरह इलेक्शन हो जाता है। उसी तरह प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली वाले जो इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली वाले के लिए ये जो है नॉमिनेट करते, ये मतलब इलेक्ट करते थे। This was the election method of that was introduced in the nineteen hundred nine Morley Minto reforms, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद beside separate electorates for Muslim representation, excess of the strength of their population was accorded to the Muslim. Also the income qualification for Muslim votes was kept at lower than the that of Hindus. और उसमें देखो देखो जो मुस्लिम जो इलेक्टर इलेक्टोरेट था उसके लिए जो जो फ्रेंड जो क्वालिफिकेशन रखी थी उन्होंने उसमें जो कम रखी थी, और हिंदू इलेक्टोरेट्स के लिए जो हिंदू जो मतलब वोट देने का अधिकार था उनको जो क्वालिफिकेशन थी वो ज़्यादा रखी थी। तो देखो ये भी, भी इन्होंने डिफरेंस कर दिया था। Powers of legislature both at the center and in the in the provinces were enlarged, और जो लेजिस्लेशन की पावर थी वो थोड़ा बढ़ा बढ़ा दी गई थी and could not pass resolution.
And the legislature could not pass legislation which may be or may not be accepted. Ask question and supplementary vote separate item in the budget through the budget as a whole could not be voted upon. उसमें क्या थी, थोड़ा सा इनको जो जो लेजिस्लेशन की जो प्रोसेस थी उसको जो बढ़ा दिया गया था, ठीक है। और ये क्या करते थे, were analyse and legislature could not pass could now pass the resolution. जो लेजिस्लेचर से जो भी रेजोल्यूशन उसमें आता था उसको जो है वो जो है पास कर सकते थे, which may not be accepted. और जो बाद में जो गवर्नर जो उसको एक्सेप्ट करना ना करना गवर्नर के हाथ में था। आस्क क्वेश्चन, उसमें जो क्वेश्चन को जो they could ask the question and supplementaries भी वो कुछ पूछ सकते थे, और जो है separate item in the budget, और बजट के बारे में जो वोट कर सकते थे। तो the budget as a whole could not be voted upon. और जो बजट में एक सेपरेट सेपरेट जो कंपोनेंट होते हैं उसमें जो है they could vote upon, but जो होल एज ए होल जो है they could not vote. One Indian was appointed to the viceroy executive council. और उसमें बोला गया कि 1909 में बोला कि वाइसराय की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसके अंदर जो है एक जो मेंबर्स है वो जो नॉमिनेट करे, Satyendra Sinha was the first Indian to be appointed. और सत्येंद्र सिन्हा जो है वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में जो है इनको पहला मेंबर बना दिया गया था। उसी तरह बढ़ते हैं फ्रेंड्स की ये जो अगर देखा जाए तो 1909 के जो अगर आप देखोगे तो इवेल्युएशन है, इसमें बोलते हैं the reform of 1909 afforded no answer to the Indian political problem. जो पॉलिटिकल जो प्रॉब्लम थी उसमें कोई सोल्यूशन नहीं हुआ। इन्होंने क्या किया फ्रेंड, जो भी लाए इसको जो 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 भी ये कानून लाए, ये जो है सब सबसे बड़ा ये था कि इसमें जो दरार पैदा करनी थी, हिंदू मुस्लिम जो यूनिटी थी उसके अंदर जो दरार पैदा करनी थी। दूसरा क्या था कि जो जो जितने भी जो एक्सट्रीमिस्ट और जो मॉडरेट जो फैक्शन था कांग्रेस पार्टी के अंदर उसको जो है अलग करना था। तीसरा क्या था, क्या था कि जो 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 हार्ड लॉ ला के जो है एक जो सोसाइटी के अंदर ये बनाना था कि जो है अगर आप कुछ अगर कुछ आप एक्शन लेते हो तो अगर आप कुछ जो गवर्नमेंट के ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ जो अगर एक्शन लेते हो तो आपकी तरफ जो है सीवियर लॉ हम जो है लेके आए हैं और उस जो है सीवियर लॉ के अंदर आपको ट्रीट किया जाएगा। The constitutional reform were in fact aimed at the dividing the nationalist rank by confusing the moderate and at checking the growth of the unity among Indians through the obnoxious instrument of separate electorate. The government aimed at rallying the moderates and Muslim against the rising tide of nationalism. The official and the Muslim leaders often talked of the entire community when they talked of the separate electorate, but in reality it means the appeasement of just a small section of Muslim elite. Besides, the system of election was too indirect and gave the impression of infiltration of legislator through the number of seats. And the, while the parliament forms were introduced, no responsibility was con considered, which sometimes led to the thoughtlessness and irresponsible criticism of the government. Only some members like Gokhale put to the constructive use of the opportunity to debate in the council by demanding university primary education, attacking repressive policies and drawing attention to the plight of the intended indentured labor and Indian workers in South Africa. What the reform of 1909 gave to the people of the country was a shade of rather rather than substance. The people had demanded self government but what they were given was benevolent despotism. ठीक है, तो लोगों ने जो लिबरलिज्म मांगा था लेकिन उनको क्या बोल दिया, एक डेस्पोटिक जो बेनेवोलेंट डेस्पोट डेस्पोटिक मतलब वो जो है उनको दे दिया गया। तो this was all about the friends, this is all about the era of the militant nationalism. अब उसके बाद पढ़ना रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे आगे वाले चैप्टर में। ठीक है फ्रेंड्स, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, बी विद मी, और जितना भी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें वीडियो को, so that I get motivated to make more of such videos for you. And thank you, thank you very much for being with me.